Dear student, we have to discuss about the development. Dear student, जब हम डेवलपमेंट की बात करते हैं तो डेवलपमेंट के अंदर जो फोकस है वो ह्यूमन डेवलपमेंट है, और ह्यूमन डेवलपमेंट जो है वो बुनियादी तौर पे इंटेंशनली या अनइंटेंशनली वो प्रोसेस ऑफ द चेंज है, चाहे उसको प्रोसेस ऑफ द चेंज कर दें या आप एवोल्यूशन प्रोसेस कह दें, जो हमारी न्यू सिचुएशन की वजह से हमारे अंदर चेंज आई। जैसे उसकी मिसाल है हमारे सोशल, कल्चरल और इन्वायरमेंटल टर्म्स में जो हमारे पास सिचुएशन में चेंज आई है, उस चेंज की वजह से हमारे ह्यूमन डेवलपमेंट में जो चेंज आई है ये आपस में इंटरलिंक है। उसकी मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा कि आज से कुछ अर्सा पहले रूरल एरियाज़ में ख़ास तौर पर, अर्बन एरियाज़ में इतना ज़्यादा नहीं लेकिन रूरल एरियाज़ में ख़ास तौर पर लोग शाम के वक्त साथ तमाम लोग अपने काम काज से फारिग होने के बाद किसी जगह पर बैठते थे, एक बैठक लगती थी। वहाँ पे ना सिर्फ गपशप होती थी बल्कि अपने प्रॉब्लम शेयर होते थे, एक दूसरे के दुख दर्द को सुना जाता था, एक दूसरे के दुख दर्द को जानने के बाद उसमें जो रिलीफ दे सकते हैं, अपना जो कंट्रीब्यूशन होता है वो किया जाता था। वक्त के साथ साथ चेंज आई, और वो चेंज किसकी वजह से आई? वो चेंज आई टेक्नोलॉजी की वजह से। अब देखिए, अब भी हमारा इंटरेक्शन है, अब भी हम लोगों से बात करते हैं, लेकिन अब हम फिजिकल से वर्चुअल की तरफ चले गए हैं। अब हम वही बैठक कर रहे हैं, लेकिन वो बैठक फिजिकल नहीं है बल्कि वर्चुअली जो है हम फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम इनके ज़रिए एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं। हम वहाँ पर भी लोगों के दुख दर्द भी सुनते हैं, लोगों के साथ बात भी करते हैं, शेयर भी करते हैं, प्रॉब्लम भी शेयर करते हैं। और उसके अंदर जो एक बहुत बड़ी चेंज आई कि पहले जब हम बात करते थे तो हम उन लोगों से बात कर रहे होते थे जिनको हम अच्छी तरह जानते थे। अब हम फेसबुक या ट्विटर पे ऐसे लोगों से बात कर रहे होते हैं जिनमें से बहुत से लोग होते हैं जिनको हम कभी फिजिकल मिले हुए भी नहीं होते। तो बुनियादी तौर पे ये है चेंज। अब इस चेंज की वजह से इंसानों के अंदर भी एक चेंज आई, यानी आप देखें कि सोशल, कल्चरल और इन्वायरमेंट टर्म्स के अंदर जो चेंज आई उससे हमारे ह्यूमन के अंदर भी चेंज आई, हमारा कल्चर भी चेंज हो गया। जैसे पहले हमारे पास क्या होता था कि हमारी जो वैल्यूज़ थी, हमारे जो स्टैंडर्ड थे वो ये थे कि जी अगर किसी की डेथ हो गई है तो लोग वहाँ पे जा रहे हैं, ताज़ियत कर रहे हैं, वहाँ पे बैठ रहे हैं, बैठने के बाद उसको कंसोल कर रहे हैं, उसके साथ बातें कर रहे हैं, उसके गम को कम करने की कोशिश कर रहे हैं।
आज के इस दौर में क्या हो गया, इस दौर के अंदर अब सूरत हाल ये है कि हम फेसबुक के ऊपर एक मैसेज पढ़ते हैं, उसके बाद वहीं पे हम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन या मग़फ़िरत की दुआ और वो बात कर देते हैं, ख़त्म। वो जो ह्यूमन इंटरेक्शन प्रॉपर जो था वो मिनिमाइज होता चला जा, ख़त्म की तो बात मैं नहीं कर सकता कि ख़त्म होता चला जा रहा है, लेकिन वो मिनिमाइज होता चला जा रहा है। अब इस तमाम चीज़ों के जो है ना असरात मुरतब हो रहे हैं मुख्तलिफ अंदाज में, हमारी हेल्थ के ऊपर असर अंदाज है, हेल्थ के मामला चेंज हो रहे हैं, डेमोक्रेसी के चेंज हो रहे हैं, food, water security, equality of the opportunities. अब देखें ये हर चीज़ देखें, हमारा कल्चर चेंज हुआ, कल्चर से हमारा बिहेवियर चेंज हुआ, हमारी इंटेंशन चेंज हो गई, इंटेंशन चेंज होने से हमारे तमाम अदर फैक्टर्स जो हैं वो भी चेंज हो गए, और उस चेंज की वजह से हमारे पास जितनी भी अदर जो रिलेटेड चीज़ें हैं उनमें आप कह सकते हैं कि इम्प्रूवमेंट भी हो सकती है, या आप कह सकते हैं कि उनके अंदर जो है ना एक नई एवोल्यूशन आ गई, नई चेंज आ गई। और वो कैसे? सम टाइम क्या होता है हमारे पास कि हमारा हम थोड़ा सा उसके ऊपर जो है ना हम बात कर रहे थे कि जी हम स्पेशली हम cultural, social and culture inequalities की तरफ चले जाते हैं, क्या हम उसके ऊपर बात कर सकते हैं कि without environmental balance can not move the total sustainability. अब हम इसको लिंक कर रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो हम जो एस डी जीज जो हमारा मेन फोकस है और जिसके ऊपर हम बात कर रहे हैं कि अब आप देखें कि हम इसके बैलेंस को, जिसको हम कहते हैं कि ये चीज़ें अनबैलेंस होनी शुरू हो गई, जिसके अंदर हम कहते हैं कि इन्वायरमेंटल भी हमारा थोड़ा बैलेंस आउट हो रहा है। अब जब तक हम इसको without regard the environmental balance हम सस्टेनेबल की तरफ नहीं जा सकते, क्योंकि सस्टेनेबिलिटी के हमें लिए क्या चाहिए? सस्टेनेबिलिटी के लिए हमें चाहिए चेंज तो हो लेकिन स्टेबल हो। जब तक चीज़ें स्टेबल नहीं होगी उस वक्त तक हम सस्टेन नहीं कर सकते और हम सस्टेनेबिलिटी की तरफ जा नहीं सकते। यहाँ पे इस वक्त सूरत हाल क्या हो गई है? अब सूरत हाल ये है कि टेक्नोलॉजी ने इतनी रैपिड चेंज लेके आए हैं, इतनी रैपिड चेंज आ रही है दुनिया के अंदर हर लिहाज से, जैसे कि हमें अभी हमने आपसे डिस्कस किया, सोशल लाइफ के लिहाज से भी, कल्चर लिहाज के लिहाज से, इन्वायरमेंटल के लिहाज से भी हमारी मुख्तलिफ चेंज आती चली जा रही है। उस चेंज की वजह से हम कहते हैं कि अगर ये रैपिड चेंज है तो हम टुवर्ड्स द सस्टेनेबिलिटी हमारे लिए मूव करना मुश्किल है। तो हमने इस चेंज को थोड़ा सा, जैसे कहते हैं ना कि हमने इस चेंज को भी, इसकी स्पीड को भी थोड़ा स्लो करना है। और यही हाल हमारा इकोनॉमिक ग्रोथ का है। अगर हम इकोनॉमिक के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, क्योंकि जहाँ कहीं भी हम बात करते हैं तो हम इकोनॉमिक की बात करते हैं। उसकी मिसाल मैं आपको इकोनॉमिक के कंटेस्ट में अगर मैं बात करना चाहूँ तो इकोनॉमिक के कंटेस्ट में ये है कि अब हमने अपने एक्सपेंसेस इतने बढ़ा लिए हैं कि उनको मीट करने के लिए जो पहले लोग काम करते थे आठ घंटे, सुबह गए शाम को घर वापस आ गए। अब मैं उसकी एग्जांपल देना चाहता हूँ इस हवाले से कि इकोनॉमिक का प्रेशर जो है ना वो हमारी लाइफों पे कैसे असरअंदाज हुआ है, उसके इकोनॉमिक के कॉन्टेक्स्ट में आपसे बात करना चाहता हूँ। वो इस अंदाज में हो गया हुआ है कि अब हमारे एक्सपेंसेस इतने ज़्यादा हो गए हैं कि हमने इंटरनेट का बिल भी देना है, बिजली का बिल भी देना है, गैस का बिल भी देना है, घर का रेंट भी देना है, बट सो जो हमारे पास पैरामीटर्स हैं। अब हमें ना सिर्फ सुबह के टाइम काम करना पड़ता है बल्कि हमें शाम को भी काम करना पड़ता है। अब जो हमारा सोशल लाइफ सेट पैटर्न था वो चेंज हो गया। इवन इस हद तक कि हमारे पास हमारा फैमिली के अंदर भी सोशल सेटअप चेंज हो गया कि एक घर का सरबराह जिसमें बीवी हैं, बच्चे हैं, अभी घर वाले सुबह उठ रहे होते हैं और वो उस वक्त जॉब पे जा रहा होता है, और उसके बाद घर वाले आराम करने की तरफ जा रहे होते हैं तो वो वहाँ पे सेकंड जॉब थर्ड जॉब करके वापस घर आ रहा होता है। अब ये देखें, ये एक चेंज है और इस चेंज से हमारे पास क्या हो गया, हमारा सोशल पैरामीटर भी चेंज हो गया। यानी आप देखें कि हमारे इकोनॉमिक ग्रोथ से, इकोनॉमिक प्रेशर से, इकोनॉमिक से भी हमारे ऊपर असरअंदाज मुरतब हुई, असरअंदाज हुआ। और वो असरअंदाज किस तरीके से हुआ? वो असरअंदाज इस तरीके से हुआ कि हमारे जो रोज़मर्रा के सोशल सेटअप के जो पैरामीटर्स थे उनके अंदर भी चेंज आनी शुरू हो गई। उसके लिए जो हमारे पास अब ये थोड़ा सा हम एक यूएनडीपी का प्रोग्राम है जिसके ऊपर जो है ना हम थोड़ा सा इसके ऊपर भी आपसे डिस्कस करेंगे कि हमारा यूएन डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है, यूएनडीपी जो है 1990 के अंदर जो है ना उसने एक फर्स्ट ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट जो है ना वो उसने पेश की थी। और उसके अंदर क्या कहा था उसने, enlargement of the relevant human choices as well as an achievement the compared extent to which in given societies those relevant choices are actually attained. ये आज से बहुत साल पहले 1990 के अंदर जो है ना अब वो हमें बता रहे हैं, ये यूएनडी की रिपोर्ट है जिस रिपोर्ट के अंदर वो इस बात को बता रहे हैं कि हमारी जो चॉइसेस हैं, हमारी जो रेलेवेंट चॉइसेस हैं ह्यूमन डेवलपमेंट के वहाँ से, वो इनलार्ज होती चली जा रही है।